नमस्कार दोस्त, NEET 2016 का एक बहुत फेमस सा क्वेश्चन है, उसको हम लोग करते हैं। A particle of mass 10 gram moves along a circle of radius 6.4 centimeter with a constant tangential acceleration. देखो इस क्वेश्चन में मुझे क्या दे रखा है, tangential acceleration दे रखा है। तो मैं सबसे पहले तो यार इसको जब इमेजिन करता हूँ तो ऐसे एक सर्किल बनाता हूँ। ओके, ये जो मैंने सर्किल बनाया है, इस सर्किल पे मैं मुझे tangential acceleration दे रखा है। Tangential acceleration का मतलब होता है जिस तरफ स्पीड होती है ना, उसी डायरेक्शन में एक acceleration लग रहा है जो उसकी स्पीड को बढ़ा रहा है, और जो सेंटर की तरफ लगता है वो क्या होता है, centripetal acceleration होता है। अभी इसकी स्पीड को क्या कर रहा है, बढ़ा रहा है। What is the magnitude of this acceleration, इस acceleration की वैल्यू क्या होगी, मतलब आपसे tangential acceleration ही पूछा जा रहा है। If the kinetic energy of the particle becomes equal to this by the end of second revolution after the beginning of the motion, जब से motion शुरू हुआ है तब मैं motion की इनिशियल वेलोसिटी जीरो ले लूंगा, उसमें दो चक्कर लगाने के बाद में, है ना, दो चक्कर लगाने के बाद में, जैसे मान लीजिए ये ऐसे घूम रहा है, तो ये ऐसे घूमना शुरू किया तो ये हुआ भाई एक चक्कर, देन फिर दूसरा चक्कर, दो चक्कर लगाने के बाद में kinetic energy दे रखी है। तो यार ये जो Circular motion हो रहा है ना, इसको सबसे पहले तो एक काम करो, आप एक स्ट्रेट लाइन motion में चेंज करो। तो अगर मैं इसकी स्ट्रेट लाइन बनाता ना, तो स्ट्रेट लाइन बनाता तो देखो u बराबर कितना है, जीरो। पहले तो एक चक्कर होता, एक चक्कर होता तो ये कितना डिस्टेंस ट्रेवल करता, टू पाई आर, जो उसकी सरकमफ्रेंस है ना, परिधि, उसके बराबर। देन फिर दो चक्कर का मतलब हो गया इसने टू पाई आर ओ ट्रेवल करी, और इतना ट्रेवल करने के बाद माना कि इसकी स्पीड कितनी हो गई, वी हो गई। तो मेरे को उसकी kinetic energy दे रखी है, मुझे बताना है कि ए कितना है। तो जो tangential acceleration होता है ना, इसकी स्पीड बढ़ाता है। तो कभी भी tangential acceleration का क्वेश्चन करना होना तो आप इसको एक स्ट्रेट लाइन में मान लो, और इस स्ट्रेट लाइन में इसका जो डिस्प्लेसमेंट है पार्टिकल का वो कितना हो गया, टू पाई आर हो गया स्ट्रेट लाइन में। सर्कुलर में देखोगे तो वो कितना है, जीरो है, बट इसको एक रेखा के अंदर ऐसे बना दोगे तो इतना हो जाएगा। अब क्योंकि कांस्टेंट acceleration है तो मैं थर्ड इक्वेशन लगा सकता हूँ, वी स्क्वायर बराबर u square plus two A S. अब यू कितना है मेरे पास में, जीरो, वी स्क्वायर बराबर टू ए एस, फिर से ये ए ही पूछा जा रहा है, इस ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, v square upon two S. अब देखो ये जो इन्फॉर्मेशन है ना इस वी के बारे में, वो मेरे को kinetic energy से मिल जाएगी। तो kinetic energy बराबर क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर होता है। तो यहाँ से मेरे को वी स्क्वायर मिल जाएगा, जिसकी वैल्यू आ जाएगी two into kinetic energy upon M. Kinetic energy देखो मेरे को कितनी दे रखी है, एट इंटू टेन की पावर माइनस फोर, इसको लिख दिया मैंने एट इंटू टेन की पावर माइनस फोर। और जो मास है वो मेरे को कितना दिया हुआ है, दस ग्राम, तो यहाँ पे दस ग्राम लिख दिया। ग्राम को मैंने किलोग्राम में चेंज कर लिया, तो टेन की पावर माइनस थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया।
ये हो गया आपका सोलह, है ना, ये हो गया आपका सोलह इंटू टेन की पावर जो है मैंने यहाँ पे पुट कर दी, हम्म, टेन की पावर माइनस फोर तो था ही, ये टेन की पावर माइनस टू हो गया, ऊपर जा गया तो सोलह इंटू टेन की पावर माइनस टू मतलब सोलह बटे हंड्रेड हो गया है। ओके, इसको मैं लिखना चाहूँ तो एट अपॉन फिफ्टी भी लिख सकता हूँ। ये मेरे पास वी स्क्वायर की वैल्यू आ गई। अभी वी स्क्वायर की वैल्यू मैं यहाँ पे पुट कर देता हूँ, ए बराबर V square upon two S, इसकी वैल्यू एट अपॉन पचास। अच्छा, नीचे क्या बेटा टू और एस, एस मैंने आपको बताया एक चक्कर में टू पाई आर चलता है, तो दो चक्कर में two pi R into two मतलब फोर पाई आर चला। तो एस की जगह मैंने पुट कर दिया four into pi into R, पार की पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर और जो आर है वो मेरे को देखो क्वेश्चन में कितना दिया हुआ है, सिक्स पॉइंट फोर सेंटीमीटर। इसको मैंने six point four centimetre and centimetre को मैंने मीटर में चेंज कर लिया। ये बहुत कन्वर्जन्स बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा ध्यान रखना। एंड अब मैंने इस ए को सॉल्व कर लिया, तो देखो इससे चार बार, ये चार बार कट गया, चार से चार कट गया, ये टेन की पावर माइनस टू ऊपर जाएगा तो सौ हो जाएगा, ये पचास into three point one four into six point four, ये कितनी बार कट गया दो। जब मैं टू में थ्री को भाग लगाओगे तो जीरो पॉइंट सिक्स फोर आएगा and this is six point four. इस तरह से मेरा जो आंसर आया वो zero point one metre per second square आया। और ऑप्शंस में देखोगे तो this is the correct answer. देखो यार मेहनत तो करवाई जाती है, ओके, कैलकुलेशन हुई है, कैलकुलेशन में मेहनत हुई है, लेकिन मेहनत करने वालों को ही मिलता है भैया। तो मेहनत करते रहो, घबराओ मत, बस यही है हमारे हाथ में, और उसको अच्छे से करेंगे यार।